C N C V M C H M C programming सीखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि हमारे सारे वीडियोस आपको सबसे पहले मिले।
हेलो फ्रेंड्स 73 नंबर के वीडियो में दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है। जय हिंद दोस्तों। और आज का हमारा जो टॉपिक है दोस्तों वो होने वाला है complete knowledge for VMC and HMC programming and operating. तो जैसे आपको पता ही है दोस्तों, हमने क्लासेस शुरू कर दी है यहाँ पे और ये फोर्थ नंबर का वीडियो है। ऑलरेडी तीन वीडियो अपलोड कर दिए हैं। अगर ये ये जो जो कुछ वीडियोज़ है अगर आपको ये आपको पता है ऑलरेडी और आपको रिपीट हो रहे हैं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं दोस्तों। लेकिन मैं वन बाय वन ले रहा हूँ ताकि जो भी लोग नए लोग यहाँ पे आए तो उन्हें वन बाय वन आराम से समझ में आए कि इस तरीके से ये नॉलेज लिया जा सकता है। तो ये फोर्थ नंबर का वीडियो है, ओके। तो मैं इसमें आपको समझाऊंगा कि किन किन सेक्शंस में आपको आपको नॉलेज रखना है ताकि आप सही से ऑपरेट प्रोग्राम और आपके जो पार्ट आपको निकालना है मशीन पे वो निकाल पाएंगे, ठीक है। और अगर आपको ऑलरेडी पता है और अगर फिर फिर भी आप देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं, ठीक है। तो कुछ आपको एडिशनल नॉलेज है वो अगर मैंने आपको यहाँ पे बताया तो आपको मिल सकता है। तो ठीक है दोस्तों, शुरू करते हैं। तो फर्स्ट यहाँ पे टेन है मेजॉरिटी, मैंने टेन में आपको मैं समझाने की कोशिश करूँगा, ओके। तो फर्स्ट आपको कंपोनेंट ड्राइंग का नॉलेज होना चाहिए दोस्तों, ठीक है। तो ये कंपोनेंट ड्राइंग एक्चुअली ये इंजीनियरिंग ड्राइंग का जो सेक्शन होता है उसमें उसमें आता है। जो इंजीनियरिंग स्टूडेंट है वो अच्छे तरीके से इनको रीड कर पाते हैं, ओके। आईटीआई में जहाँ पे फिटर फिटर वगैरह जो टेक्निकल कोर्सेस रहते हैं उसमें भी ये ड्राइंग पढ़ाया जाता है, ठीक है। तो उसमें भी बहुत सारे symbols, G D N T, tolerances, okay, बाद में फिटमेंट सिस्टम, ओके। तो ये सारे सिस्टम्स यहाँ पे रहते हैं और यहाँ पे कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस रहते हैं, उसके हिसाब से ड्राइंग बनता है, ठीक है। उसके टॉलरेंसेस रहते हैं, ठीक है। तो जिस तरीके से आपको फिट चाहिए पार्ट के ऊपर, क्योंकि उसको फंक्शन करना है। अगर कोई आप व्हीकल में गए, इंजन ब्लॉक में गए, वहाँ पे अगर पिस्टन है तो उसका जो फंक्शन है उसके हिसाब से उसको टॉलरेंसिंग की जाती है। तो ये ड्राइंग आपको समझना बहुत ज़रूरी है और इस ड्राइंग से हमें मिलते हैं डायमेंशंस, ओके। उस डायमेंशन के थ्रू हम प्रोग्राम को बनाते हैं, ओके। कटिंग टूल का भी सिलेक्शन करते हैं और गेजेस का भी सिलेक्शन करते हैं और वो मशीन का मशीन की एक्यूरेसी को भी सिलेक्ट करते हैं, मतलब किस मशीन को ये जॉब लगाना है ये भी इस पे डिपेंड करता है ड्राइंग पे, ठीक है। आपको बहुत ज़्यादा प्रिसाइज चाहिए तो कौन सा प्रोसेस सिलेक्ट करना पड़ता है वो भी इसी पे डिपेंड करता है, ठीक है। तो कंपोनेंट ड्राइंग आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, अगर आप इसे अच्छी तरीके से समझ पाए तो फिर कोई प्रॉब्लम नहीं है, ओके। सारे सिम्बॉल्स वगैरह जो जो कुछ रहते हैं इस इसका डिटेल में हम बाद में लेंगे एक आधे वीडियो में, लेकिन मैं आपको यहाँ पे ओवरव्यू दे रहा हूँ, तो ठीक है। ये हो गया ड्राइंग, ठीक है। बाद में है कटिंग टूल्स।
Cutting tools and selection. तो ड्राइंग होने के बाद दोस्तों आपको आपको प्रिपेयर करना है जॉब के लिए, ठीक है। तो आपको ड्राइंग से सबसे सबसे पहले पता चलेगा दोस्तों आपको मटेरियल क्या है, ठीक है। कंपोनेंट का मटेरियल, ये दस नंबर का एक्चुअली मैंने यहाँ पे लिखना था। तो कंपोनेंट ड्राइंग से आपको मटेरियल देखना है कि कौन से टाइप का मटेरियल है, जैसे एल्यूमिनियम है, बाद में एस एस मतलब स्टेनलेस स्टील है या एम एस है, जो कुछ मटेरियल रहेगा तो वो मटेरियल आपको देखना है और ड्राइंग के टॉलरेंसेस पढ़ने हैं, ठीक है। तो आपको सिलेक्ट करना है कि ये जॉब राउंड है तो टर्निंग पे लगाना है, और अगर क्यूबिकल टाइप है, स्क्वायर टाइप या रेक्टेंगल टाइप, तो वो V M C H M C पे लगाना है, ठीक है। तो इस तरीके से वो आपको सिलेक्शन करना पड़ता है मशीन का भी, ओके। मशीन जो सिलेक्ट करते हैं इसमें मैंने लिखा नहीं है, ठीक है। तो ये दो हो गए कंपोनेंट ड्राइंग और कंपोनेंट मटेरियल। इसमें जनरली स्टेनलेस स्टील, एल्यूमिनियम और माइल्ड स्टील वगैरह ये सारे, और कास्ट आयरन भी आते हैं, सी आई बोलते हैं उसको। ये तीन टाइप के मटेरियल, उसके सब कंपोनेंट्स बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो ये है कंपोनेंट मटेरियल। उसके बाद में आपको सिलेक्ट करना है कटिंग टूल्स, ओके। अगर स्टेनलेस स्टील का मटेरियल रहा और, और अगर आपको कटिंग टूल्स सिलेक्ट करना है तो उस तरीके से आपको कटिंग टूल्स सिलेक्ट करना पड़ेगा। अब कटिंग टूल्स में बहुत सारी चीज़ें होती है, जैसे कि टूल होल्डर, ओके। ये टूल होल्डर होते हैं, तो वो टूल होल्डर अगर आपको रिमर लगाना है तो कौन सा टूल होल्डर, हाइड्रोग्रिप लगाना पड़ेगा, कॉलेट टाइप नहीं चलेगा, ठीक है। तो इस तरीके से ये होल्डर्स होते हैं, जैसे होल्डर्स में रहते हैं हाइड्रोग्रिप, बाद में mechanical collets, side lock, tapping tapping tool holders, ये सारे टूल होल्डर्स इसमें रहते हैं। कटिंग टूल्स में अगर जाएंगे आपको drills, okay, reamers, taps, milling cutters और जो भी टूल्स है, रफिंग टूल्स वगैरह, इंसर्टेड एंड मिल्स, ठीक है। तो ये सारे टूल्स इसमें आपको सिलेक्ट करना है कि यहाँ पे मिलिंग करना है तो कौन से आ, कौन से टाइप का मिलिंग कटर यूज़ करें, ओके। कितना कट आ, होना चाहिए उस मिलिंग कटर के लिए। अगर आपको पाँच एम एम का डिप देना है साइकिल टाइम रिडक्शन के लिए तो आपको उस टाइप का कटिंग टूल सिलेक्ट करना पड़ेगा। इसमें कटिंग टूल का भी मटेरियल आता है दोस्तों, तो उसमें generally carbide, okay, H S S मतलब हाई स्पीड स्टील, और बाद में पी सी डी वगैरह यूज़ करते हैं। पी सी डी मतलब पॉलीक्रिस्टलाइन डायमंड, ये भी एक मटेरियल है टूल का, वो यहाँ पे यूज़ होता है, तो आपको वो सिलेक्ट करना है, ठीक है। बाद में है measurement gauges and how to operate. अब आपके पास आप आपने ड्राइंग पढ़ लिया, आपके पास कटिंग टूल्स भी है, आपने मशीन भी सिलेक्ट कर लिया, आपको कंपोनेंट का मटेरियल भी पता है, ठीक है। तो आप जब बनाएंगे मतलब पार्ट को कट करेंगे, तो पार्ट को कट करने के बाद उसको एज पर ड्राइंग बनाया कि नहीं, इस एज पर ड्राइंग बनाया कि नहीं, उसको चेक करने के लिए हमें गेजेस चाहिए। गेजेस मतलब जो भी बोर्ड डाल गेजेस रहते हैं, बाद में प्लेन प्लग गेजेस रहते हैं, तो ये सारे गेजेस आपको पता रहने चाहिए कि ये ये गेजेस आपको अवेलेबल रहना चाहिए, ठीक है। और उसे कैसे ऑपरेट करते हैं, नॉर्मली वर्नियर कैलिपर हो गया, उसे ऑपरेट करते आना चाहिए। आजकल तो डिजिटल है तो फिर ज़्यादा टेंशन नहीं है, फिर भी माइक्रोमीटर, वर्नियर कैलिपर, ये सब चीज़ें आपको ऑपरेट करती आनी चाहिए। तो ये भी हम वन बाय वन बाद में डिटेल में देखेंगे। तो ये हो गया आपके गेजेस।
अब आपको गेजेस भी मिल गए, आपका सारा आ, मतलब सब कुछ रेडी है, ठीक है। तो आपको आ, इसके बाद में आपको करना पड़ेगा दोस्तों CNC programming, जो हम सीखते ही है रोज़। ओके, तो ये CNC पार्ट प्रोग्रामिंग में बहुत ज़्यादा डिटेल्स है, codes, G codes, M codes और आ, जो भी स्पिंडल स्पिंडल का रोटेशन, कूलेंट, ये सारे चीज़ें इसमें आती है CNC पार्ट प्रोग्रामिंग में, ठीक है। तो ये हो गया पार्ट प्रोग्रामिंग जो हम यहाँ पे पढ़ ही रहे हैं, ठीक है। बाद में बाद में आपका जो कंपोनेंट है वो आपको सेट करना है। ओके, बाद में सबसे ज़रूरी चीज़ रहेगी दोस्तों फोर्थ नंबर फिक्चर। ओके, जो कंपोनेंट आपका है वो उसे फिक्स करना पड़ेगा आपको मशीन की मशीन पे। तो उसको किस तरीके से फिक्स करे, या स्ट्रैप क्लैंप लगाए या स्पेशल टाइप का कोई फिक्चर बनाए, हाइड्रोलिक फिक्चर्स होते हैं, न्यूमेटिक फिक्चर्स होते हैं, तो इस इस टाइप से ये फिक्चर्स आपको देखने पड़ेंगे कि किस टाइप का फिक्चर लगेगा आपके पार्ट को क्लैम्प करने के लिए मशीन में, ठीक है, मशीन के बेड के ऊपर, मतलब पैलेट के ऊपर, ठीक है। बाद में आपको आपको कंपोनेंट सेटअप ऑन मशीन, मतलब वो कंपोनेंट अभी आपको मशीन पे सेट करना है, ठीक है। तो मशीन पे सेट करते हुए आपको जो फिक्चर्स है ये यहाँ पे फिक्चर्स आपको यहाँ पे काम आएंगे सेटिंग में, ठीक है। यहाँ पे आप फिक्स कर लेंगे। बाद में आपको मशीन पे सेट करते हुए उसका वर्क ऑफसेट भी लेना लेना होता है। मतलब अगर पार्ट इस तरीके से है तो यहाँ पे सेंटर पे आपको ज़ीरो चाहिए, तो आपको प्रोग्रामिंग के हिसाब से देखना पड़ेगा कि प्रोग्रामर जो है उसने कहाँ पे ज़ीरो किया है मेरे पार्ट को, ठीक है। उसके बाद में आपको मशीन पे भी वही ज़ीरो करना है। तो ये सब होने के बाद आप, आप उसके बाद भी आपको जो मशीन है उसे कैसे ऑपरेट करें, आ, मतलब उसके स्विचेस, ऑटो मोड, बाद में जोग मोड, हैंडल मोड किस तरीके से रहते हैं, एम पी जी जो होता है मैनुअल पल्स जनरेटर, वो किस तरीके से ऑपरेट होता है, ये सारी चीज़ें आपको मशीन ऑपरेटिंग का आपको नॉलेज होना चाहिए। ओके, तो इतने सारी चीज़ें हैं दोस्तों। अगर आपको इन सारी चीज़ों का अच्छे से नॉलेज है तो आप आराम से कोई भी पार्ट, मतलब आप ड्राइंग से लेके मैन्युफैक्चरिंग तक आप काम को किसी ने दिया तो आप इंडिपेंडेंटली आराम से बना पाएंगे, मतलब अकेले ही बना पाएंगे। एक्चुअली कंपनी में अलग-अलग सेक्शंस के लिए अलग-अलग लोग होते हैं, जैसे डिपार्टमेंट अलग रहते हैं, ड्राइंग के लिए इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट रहता है, ड्राइंग तो अपन आप बनाते नहीं है कभी। बाद में कटिंग टूल्स और वो उसके लिए प्रीसेटिंग रूम रहती है, वो लोग करते हैं नॉर्मली। मेज़रमेंट के लिए क्वालिटी डिपार्टमेंट रहता है, वो मेज़रमेंट करते हैं, उनके पास सारे मशीन ऑपरेटिंग के लिए सेटर्स होते हैं या ऑपरेटर्स होते हैं, C N C part programming के लिए प्रोग्रामर्स होते हैं। ओके, तो ये सब बातें हैं दोस्तों जो मैंने यहाँ पे आज आपको कवर की। आशा है कि बहुत सारी चीज़ें आपको नई यहाँ पे सीखने को मिलेगी, क्योंकि ये वीडियो उन लोगों के लिए काम आएगा दोस्तों जिनको, जो बिगिनर्स है, जिनको ज़्यादा पता नहीं है। ओके, तो एक ही वीडियो में मैंने आपको सब कुछ यहाँ पे बता दिया है। तो इसके बाद में दोस्तों मुझसे एक सवाल आया था कि सैलरी, सैलरी जो होती है ऑपरेटर्स की कितनी होती है। तो अगर आपको लगता है कि मैं उसके, उसके ऊपर एक वीडियो बनाऊं तो मुझे कमेंट कीजिए, मैं उसमें आपको इंडियन मार्केट का जो मुझे नॉलेज है, ओके, उसके हिसाब से मैं आपको एक्यूरेट तो नहीं कहूँगा, लेकिन बताने की कोशिश करूँगा, ठीक है दोस्तों। ओके दोस्तों, मैंने यहाँ पे सब कुछ यहाँ पे दस पॉइंट यहाँ पे आपको कवर कर दिए हैं। आशा करता हूँ कि आपको अच्छे से समझ में आए होंगे, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है दोस्तों तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। सब्सक्राइब का बटन नीचे है, ओके, और ये फ्री होता है तो इसे सब्सक्राइब कर दिया करो, क्योंकि आपको जो भी वीडियोज़ है हमारे वो मिल वो आसानी से मिलेंगे आपके डायरेक्ट मोबाइल के ऊपर, ठीक है। ओके, देन मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, thank you very much.